हेलो ऑल, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। और आज वापस से हम निफ्टी वीकली स्ट्रैटेजी डिस्कस करने वाले हैं कि निफ्टी ऑप्शन में क्या काम किया जा सकता है, क्या स्ट्रेटजी फ्रेम किया जा सकता है। This is the last week of this financial year and March as well, मतलब इस महीने का भी लास्ट एक्सपायरी वीक है और इस फाइनेंशियल ईयर का भी लास्ट एक्सपायरी वीक है। तो क्या हो सकता है मार्केट में, क्या मोमेंटम कम एक्सपेक्ट कर रहे हैं या फिर हाईली मोमेंटम रहने वाला है, क्योंकि पूरा मार्च सीरीज हमने कैसा देखा, निफ्टी में 600 पॉइंट का भी मूव देखा, 800 पॉइंट का भी मूव देखा, 300 तो बैक टू बैक देख ही रहे हैं, 200 की तो कोई अहमियत बची नहीं निफ्टी में, है ना। बैंक निफ्टी से ज़्यादा निफ्टी में मोमेंटम होने लग गया है। तो अब इस मोमेंटम को कैप्चर करते हुए कहीं ऐसा ना हो कि लास्ट वीक है तो आपको बड़ा मूव देखने को मिल जाए और आपने जो पूरा पैसा कमाया है मार्च सीरीज़ में, उसमें वो जो आपने पैसा बनाया वो लॉस में चला जाए, या फिर आपने जो लॉस किया उसमें और लॉस कर दो, ठीक है। तो थोड़ा हेज भी रखेंगे, बट नो डाउट थोड़ा सा रिस्क भी हम इस बार यहाँ पे लेने वाले हैं, क्योंकि अभी हम देखोगे आप तो हमने पोजीशन थोड़ी रिस्की बना रहे हैं, ठीक है। तो निफ्टी का व्यू भी डिस्कस करेंगे, पहले हम स्ट्रैटेजी डिस्कस करेंगे और उसके बाद ये डिस्कस करेंगे निफ्टी किधर जा सकती है, फिर कुछ एक स्पेसिफिक स्टॉक पे भी डिस्कस करने वाले कि क्या स्ट्रेटजी फ्रेम किया जा सकता है, ठीक है। तो अगर डेटा के अकॉर्डिंग देखो तो 17,500 की कॉल ऑप्शन अगर देखोगे तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट आपको देखने को मिलेगा, मतलब इसको एक रेजिस्टेंस कंसिडर किया जा सकता है। और 16,500 की पुट देखो तो यहाँ पे आपको हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट देखने को मिलेगा, तो ये एक सपोर्ट के तौर पे देखा जा सकता है, ठीक है। रेंज कितना मिल गया, निफ्टी की क्लोजिंग 17,200 के आसपास आई है, नीचे 16,500 ऊपर 17,500, मतलब लगभग 1000 पॉइंट का आपको रेंज मिल गया निफ्टी में, जो कि एक बहुत बड़ा रेंज है कि अगर निफ्टी में 400-500 का भी मोमेंटम आता है तो आप आसानी से स्ट्रेटेजी को मैनेज कर पाओ, इसलिए इतना बड़ा रेंज रखते हैं, ठीक है। तो इस रेंज में अगर इतना बड़ा रेंज है तो क्या कर सकते हो आप, स्ट्रैंगल भी बना सकते हो, ठीक है, स्ट्रैडल भी बना सकते हो, ठीक है, या फिर आप आयरन फ्लाई के लिए भी जा सकते हो, या फिर आप दूसरी कोई हेजिंग स्ट्रैटेजी इतने रेंज को कंसिडर करते हुए बना सकते हो, ये भी कर सकते हो। तो हम यहाँ पे देखेंगे, हमने तो डेटा देख लिया क्या कह रहा है, इसके बाद हम देखेंगे चार्ट क्या कह रहा है, ठीक है। अच्छा, अगर आप देखोगे ना तो ये आपको एक अच्छा रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा कि ये लेवल फिर वापस इस मार्च में या ये लेवल ब्रेक नहीं कर पाया है, वापस कोशिश किया टच करने का, बस यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया। एंड we are thinking कि जिस हिसाब से निफ्टी 15,800 से चलना स्टार्ट हुई थी, इधर पे आके कहीं ब्रेक लगा, अदरवाइज we are thinking कि 18,000 कहीं टच ना कर जाए, ठीक है। बट यहाँ पे आके ब्रेक लगा और ये लेवल को ब्रेक करने में बहुत जोर आ रहा है। और आप देखो तो यहाँ पे आपको रेजिस्टेंस बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है 17,500 के आसपास, यहाँ से बार-बार आपको सेलिंग देखने को मिलती है, ठीक है। थोड़ा अगर पीछे आप आ जाओ तो आप देखोगे इससे पहले, इससे पहले ये वाला एक रेंज था, ठीक है, ये वाला रेंज 17,000 वाला रेंज था, ये लेवल ब्रेक नहीं कर पा रही थी निफ्टी, और ये वाला, ठीक है, तो अगर आप देखोगे ना दोनों तीनों बार तो ये रेंज कैसे टूटा है, ये गैप अप से टूटा है। यहाँ पे देखोगे आप ये गैप अप देखने को मिला, ये वाला रेंज यहाँ गैप अप देखने को मिला है, उससे पहले और पीछे भी आपको गैप अप देखने को मिला है, गैप अप में लेवल्स टूटे हैं, ठीक है। तो अगर ये 17,500 वाला लेवल है, कोई बड़ा पॉजिटिव न्यूज़ आ गया तो हो सकता है गैप अप में ये लेवल आपका ब्रेक कर जाए, but chances are very less कि वो लेवल ब्रेक करे। बट कुछ नहीं कर कह सकते क्योंकि इस महीने में कई बार अगर आपने प्रिडिक्ट किया होगा कि मार्केट का सपोर्ट और रेजिस्टेंस ये रह सकता है, वो लेवल ब्रेक हुआ है, वो लेवल ब्रेक हुआ है और पोजीशन आपकी ट्रैप हुई है। जब भी मैंने हमेशा कहा है इस पूरे मार्च में और उससे भी पहले कहता हुआ आया हूँ कि पोजीशन 100% हेज करके रखो, you don't know कि क्या होने वाला है मार्केट में, ठीक है। तो अभी रेंज हमें मिल गया, रेंज हमने क्या फाइंड आउट किया है, 16,000 लगभग 500 और अपसाइड में 17,500 लगभग 17,460 और 16,475, ये एक रेंज है, बहुत बड़ा रेंज है, 1000 पॉइंट का, आराम से मैनेज किया जा सकता है, पहले ही मैंने आपको बताया, ठीक है। तो मूव करते हैं और स्ट्रैटेजी डिस्कस करते हैं। ऑप्स्ट्रा पे देख लेते हैं, फिर हम यहाँ पे आ जाएंगे कि ऑप्स्ट्रा में देख लेते हैं क्या पोजीशन हम बना सकते हैं और क्या हमारा रिस्क रह सकता है, ठीक है। अगर आप निफ्टी, क्योंकि निफ्टी हम ट्रेड कर रहे हैं, बैंक निफ्टी ट्रेड नहीं कर रहे, तो बहुत ज़्यादा मोमेंटम तो निफ्टी में भी है, but not like bank Nifty. तो हो सकता है बैंक निफ्टी हम एक वीकली एक्सपायरी के दिन ट्रेड करें, but for the time being Nifty, okay. तो स्ट्रैटेजी डिस्कस करते हैं, उससे पहले मैं आपको बता दूं कोर्स जो हेजिंग के ऊपर है ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है। Go and check and even you can be the part of my hedging classes courses. Option selling सीखना है, you can be the part of my classes. Everything if you wish, like okay, option specific option selling सीखना है या स्पेसिफिक हेजिंग सीखना है, things are available, okay. Description में लिंक दिया हुआ है, go and join the classes. अगर आप देखो यहाँ पे आ जाते हैं पॉइंट पे, निफ्टी की क्लोजिंग हुई है 17,200 के आसपास लगभग, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे एक स्ट्रैटेजी आपसे डिस्कस करूँ, क्योंकि रेंज कितना दिख रहा है आपको, 1000 पॉइंट का रेंज देखने को मिला निफ्टी में, कितना रेंज रह सकता है, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग अगर यहाँ पे एक स्ट्रैटेजी फ्रेम करके देखते हैं, ठीक है, मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, 16,500 के आसपास आप देखोगे तो आपका सपोर्ट आपको देखने को मिल रहा है अकॉर्डिंग टू ओपन इंटरेस्ट और data, according to open interest और चार्ट भी। तो 16,500 के पुट अगर देखोगे आप तो क्या प्रीमियम है, 23 रुपया। मंडे हो सकता है ये प्रीमियम आपको देखने को ना मिले, थोड़ा और कम देखने को मिले, क्योंकि थीटा डी के आपको देखने को मिलेगा वहाँ पे। और अप साइड में हमने क्या देखा था, 17,500 का अच्छा रेजिस्टेंस है। 100 पॉइंट और ऊपर मूव करते हैं और देखते हैं प्रीमियम क्या है, लगभग 36 रुपये के आसपास। तो थोड़ा और ऊपर मूव कर जाएं, 17,700, 22 रुपया। चलो एक बार इसको सेल करके देखते हैं, ठीक है।
अगर ऐसी एक पोजीशन आप बनाते हो, क्या हो सकता है स्ट्रैटेजी में? स्ट्रैटेजी में देखो प्रोबेबिलिटी कितनी हाई है, 80% प्लस है कि आपको इस स्ट्रैटेजी में प्रॉफिट हो सकता है, ठीक है। और आपको मार्जिन यहाँ पे ज़्यादा देना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि पोजीशन आपकी जो है वो नेकेड स्ट्रैंगल आप बना रहे हो, हेजिंग नहीं डाला आपने। और आपका देखो ब्रेक इवन कितना शानदार है, 16,450 से लेके 17,700। मतलब अगर डेटा देखोगे तो डेटा के अकॉर्डिंग भी और चार्ट के अकॉर्डिंग भी आपने जहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस लगाया है उससे बहुत दूर है, तो इस पोजीशन को आसानी से एग्जीक्यूट किया जा सकता है। अच्छा आप देखो, मान लो कि 5 लाख रुपए आपने लगाया, ठीक है, आज पोजीशन आपने एग्जीक्यूट की, तो अगर आपको इन्वेस्टमेंट के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिल रहा है 1% 2% का, तो प्रॉफिट बुक किया जा सकता है। 2% कोई कम प्रॉफिट नहीं होता। हालांकि आप ये देखो तो यहाँ आपको पूरा 2% ही दिख रहा है, है ना, इतना ही प्रॉफिट आ सकता है स्ट्रैटेजी में। तो पूरा दिन तक वेट करने की ज़रूरत नहीं है, दिन इन द सेंस कि पूरे वीक वेट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर 1% मिल रहा है तो आप बुक करके दूसरी पोजीशन में जा सकते हो, या फिर 2% के लिए आप वेट कर सकते हो। तो एक नॉर्मल स्ट्रैंगल की बात करूँ कि नॉर्मल स्ट्रैंगल इस तरह से बना सकते हो, सेफ ट्रेडिंग रह सकती है, ठीक है। बट इसके अलावा और क्या कर सकते हो, क्योंकि रेंज आपके पास बहुत बड़ा है और डेली बेसिस पे क्या ट्रेडिंग कर सकते हो, तो डेली बेसिस पे आप स्ट्रैडल में भी जा सकते हो। अगर आप देखोगे ना इस मंथ पूरा क्या है, विक्स 22 के ही ऊपर मेंटेन हो रहा है, ठीक है। तो आपको प्रीमियम भी बहुत अच्छा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, ठीक है। जहाँ पे प्रीमियम ज़्यादा है तो ऑप्शन सेलर के लिए अपॉर्चुनिटी भी ज़्यादा है, but at the same time risk भी ज़्यादा है। रिस्क हाई है तो रिवॉर्ड भी हाई है, ठीक है। तो प्रीमियम अच्छा देखने को मिल रहा है। बाकी नॉर्मल डेज में जाओगे जहाँ पे आप 15 और 16 के आसपास आईवी मैनेज होता है, तब आप देखना वहाँ पे आपको अगर 1000 पॉइंट का आप स्पेस लेते हो तो प्रीमियम यहाँ पे 5 रुपया भी नहीं बचा होता है, बट स्टिल यहाँ पे आपको तेईस तेईस रुपया प्रीमियम देखने को मिल रहा है। तो इस अपॉर्चुनिटी को आप ग्रैब कर सकते हो। एट द सेम टाइम जैसे लोग कहते हैं सर स्ट्रैडल क्यों नहीं, अब इस लास्ट वीक में आप स्ट्रैडल के लिए जा सकते हो। मान लो अगर आप 17,250 के स्ट्रैडल के लिए जा रहे हो तो क्या हो सकता है, चलो देखते हैं। ये कॉल ऑप्शन आपने सेल किया और इसी पुट ऑप्शन को आप सेल कर रहे हो, ठीक है। देखो इसमें भी रेंज आपको क्या देखने को मिल रहा है, 16,894 और 17,606। अगर अप साइड देखोगे तो आपके रेजिस्टेंस के ऊपर है आपका रेजिस्टेंस, यहाँ पे ये जो ब्रेक इवन है। और सपोर्ट में अगर आप देखोगे तो 16,500 का सपोर्ट फाइंड आउट कर रहे थे, बट यहाँ पे 16,900 आपको देखने को मिल रहा है। मतलब थोड़ा रिस्की हो सकता है ये ट्रेड, इसीलिए अगर आप स्ट्रैडल कर रहे हो है ना, तो डेली बेसिस पे क्लोज करके जाओ पोजीशन को। क्या है देखो इसमें मार्जिन भी आपको ज़्यादा लग रहा है, नो डाउट आपकी प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी यहाँ पे अच्छी दिख रही है, प्रॉफिट भी आपका अच्छा दिख रहा है, बट you don't know कि कल गैप अप होने वाला है या गैप डाउन, ठीक है, आपको पता नहीं कि क्या होने वाला है। इसीलिए अभी जब तक ये टेंशन चल रहा है ग्लोबल टेंशन, तब तक आप ओवरनाइट अगर कोई पोजीशन कैरी कर रहे हो तो वो 100% हेज करके ले जाओ।
अदरवाइज इतना ज़्यादा रिस्क लेने की ज़रूरत है नहीं। और मैं ये समझता हूँ कि स्ट्रैडल मैंने आपको बताया है और स्ट्रैडल में आप इंट्राडे भी, भी कर रहे हो 25% का स्टॉप लॉस लगा के, तो इस वीक में हर वीक आप पैसा बना सकते हो। बट सवाल ये है कि आपको 25% और 30% का स्टॉप लॉस मैनेज करना है। It's not so कि अगर मान लो आप 5 डेज ट्रेडिंग कर रहे हो तो 5 के 5 डेज आपको यहाँ पे प्रॉफिट आने वाला है, ठीक है। हो सकता है आपको 2 दिन प्रॉफिट नहीं आए, हो सकता है कि आप नेट टू नेट में निकल जाए, बट क्योंकि लास्ट वीक है, आप अगर विक्स में आपको मोमेंटम ऐसा लगता है कि अपसाइड जा रहा है, फिर भी आपको ऑप्शन में थीटा का फ़ायदा मिलने वाला है। लास्ट वीक है, ओके, तो हो सकता है कि इस बार आपको, अ, विक्स में भी एक ड्रास्टिक मोमेंटम देखने को मिले डाउन साइड, ओके, तो वहाँ पे आपको फ़ायदा उठाना है, ठीक है। तो ये था स्ट्रैडल कि अगर स्ट्रैडल भी आप चाहो तो बना सकते हो। बाकी एक स्ट्रैटेजी और मैं, अ, इस हफ्ते प्लान कर रहा हूँ, वो ये है, ये बनाने वाला हूँ मैं। 17,000 स्ट्रैडल बनाया, इसको मैं आयरन फ्लाई बनाने वाला हूँ। कहाँ पे? अपसाइड मेरे को यहाँ पे 17,600 की कॉल ऑप्शन हेज करना है, ठीक है, और डाउन साइड पे मैं देखूंगा यहाँ पे 16,600 की पुट ऑप्शन चेक करते हैं, ठीक है। ये वाली हम यहाँ पे बाई करने वाले। तो अगर इस तरह का बनाओगे तो मज़ा नहीं आएगा, थोड़ा सा और इसको मूव करते हैं 16,700 की तरफ, क्या रहता है देखते हैं। थोड़ा सा और मूव 16,600 की तरफ जाते हैं, 16,800 की तरफ। हाँ, कुछ इस तरह की स्ट्रैटेजी आप फ्रेम कर सकते हो, जो जनरली क्या है, आयरन फ्लाई है। अगर आयरन फ्लाई आप बना रहे हो तो आप देखो प्रोबेबिलिटी क्या होता है, थोड़ा सा इसमें डिक्रीज हो जाता है। जहाँ पे आप स्ट्रैडल कर रहे हो, स्ट्रैंगल कर रहे हो, जैसे आप आयरन फ्लाई या आप आयरन कॉन्डर में मूव करते हो, आयरन कॉन्डर में आपको जनरली थोड़ा सा अपसाइड देखने को मिलता है, बट आयरन फ्लाई में प्रोबेबिलिटी थोड़ी कम देखने को मिलती है, ठीक है। इसके पीछे आपको नहीं जाना है। दूसरी चीज़ देखना क्या है, ब्रेक इवन क्या आ रहा है, अपसाइड में आपका बराबर है ब्रेक इवन, डाउन साइड में आपका ब्रेक इवन थोड़ा ऊपर आ गया। मतलब पोजीशन अगर ऐसी बना रही हो तो बहुत कॉशियस रहने की ज़रूरत है। क्या कॉशियस रहने की ज़रूरत है, जैसे ये लेवल मान लो कोई सा भी लेवल ब्रीच हो रहा है तो आपको एडजस्टमेंट शिफ्टिंग फास्ट रखना होगा। फास्ट इन द सेंस कि आपका व्यू भी क्लियर होना चाहिए। कि कई बार ऐसा होता है ना कि ये लेवल आया, यहाँ पे टच करके वापस से मोमेंटम अपसाइड आया, तो क्या होता है कि आप जो एडजस्ट करते हो, मान लो कि 17,250, 250 की कॉल पुट बेच रखी है और एडजस्टमेंट के लिए आपने ये call put as it is रहने दिया और 17,400 की एडिशनल कॉल बेच रहे हो, पोजीशन शिफ्ट कर रहे हो क्योंकि डायरेक्शन चेंज हो गया मार्केट का, ठीक है। जैसे आपने पोजीशन बनाई, अगर मार्केट यहाँ से घूम गया, अगर इंट्राडे घूम गया तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, बट अगर टाइम लेके वापस आया तो नो डाउट आप प्रॉफिट में आने वाले। आपको पता है कि आयरन फ्लाई कैसे मैनेज किया जा सकता है, वीडियो ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पे डाल रखा है, गो एंड चेक। तो इस वीक क्या कर सकते हो आप, तीन स्ट्रैटेजी बना सकते हो, स्ट्रैंगल भी बना सकते हो, ठीक है, स्ट्रैडल भी बना सकते हो, ठीक है, और आप क्या बना सकते हो, आयरन फ्लाई भी, आयरन फ्लाई भी बना सकते हो। तो तीनों स्ट्रैटेजीज पे आप फ्रेम कर सकते हो। Back to back I will give update on my Telegram channel. So if you are not part of my Telegram channel, go and join my Telegram channel, Money Management के नाम से है, and request you to subscribe my YouTube channel ताकि आपको वीडियो मिलता रहे। Okay, so this can be the plan for coming week. Okay, उसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट सीरीज में क्या डिस्कशन करना है, क्या स्ट्रैटेजी बनानी है, कैसे अपनी स्ट्रैटेजी को लेके आगे बढ़ना है। ओके, और मैंने मेंशन किया था कि स्टॉक हम कौन सा स्पेसिफिक यहाँ पे, अ, टारगेट कर रहे हैं। तो दिस वीक जो ऑलरेडी हम रिलायंस को बहुत दिन से टारगेट कर रहे हैं, जब रिलायंस बाईस सौ तेईस सौ चल रहा था तो भी, और अभी भी जब ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड चल रहा है, at the same time H D F C bank and H D F C limited it is my favourite stock. अभी मैं इसमें काफ़ी ट्रेड कर रहा हूँ, ठीक है। No doubt H D F C bank में एक पोजीशन फंस गई थी, ठीक है, अभी उसको हमने मैनेज किया है, बट जो स्पेसिफिक हम टारगेट करें स्पेशली H D F C bank और H D F C limited, इसमें हमने ऑप्शन की बहुत सारी पोजीशन बना रखी है और वो सारी पोजीशन जो है वो बुलिश, बुलिश में बना रखी है। और हमने पोर्टफोलियो में भी एडिशन किया H D F C bank में, H D F C limited में, रिलायंस में, बजाज फाइनेंस में, ऐसे स्टॉक में, Tata steel one of the favourite stock, क्योंकि बहुत अच्छा मोमेंटम लग रहा है। हो सकता है टाटा स्टील एक बार इसको वापस से आपको 52 वीक का हाई ब्रेक करता हुआ दिखे। ओके, तो तीन चार स्टॉक फोकस में रहने वाला है, H D F C bank, H D F C limited, Reliance industry, Tata steel. So even you can check this stock and you can plan strategy in this stock. Specifically मैं स्टॉक में बहुत स्ट्रैटेजी और स्ट्रैटेजी एग्जीक्यूट कर रहा हूँ जहाँ पे मार्जिन कम मिल लग रहा है हमें और हम प्रॉफिट उतना बना पा रहे जितना हम एक इन्वेस्टमेंट में बना सकते थे। शॉर्ट टर्म की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, लॉन्ग टर्म नहीं। तो इस स्टॉक पे आप स्पेसिफिक फोकस रख सकते हो अलॉन्ग विद दिस स्ट्रेटेजी। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.